सो हेलो दोस्तों यार, कैसे हैं सब? I hope सब बढ़िया से होंगे। हाजिर हूं एक नई वीडियो लेके जिसमें बैटल रहेगा दो बाइक्स के बीच में। पहली बाइक है हमारे पास KTM की तरफ से DUKE 125 BS6, जो कुछ दिन पहले ही लॉन्च हुई। हालांकि BS4 में भी ये बाइक जो थी अवेलेबल थी, लेकिन नए अवतार में अब आपको DUKE 125 जो पूरी तरह से कॉपी है, एक तरह से 200 की ही सारी फीचर्स जो है आपको इसमें मिल जाती हैं। वहीं पे दूसरी जो बाइक है वो है यामाहा की तरफ से MT 15। दोनों ही बाइक्स अब हमारे पास BS6 norms के साथ अवेलेबल हैं और इनके प्राइस जो है आसपास ही हैं, इसलिए यहाँ दोनों ही बाइक्स का यहाँ पे COMPARISON करेंगे। जैसे कि मैंने KTM के बारे में कहा तो 200 के ही पूरा फीचर्स जो है आपको 125 सीसी में देखने के लिए मिल रहे हैं। और दूसरी जो बाइक है MT 15, एक 150 सीसी की बाइक BS6 में, और काफ़ी मतलब मार्केट में अच्छा रिस्पॉन्स है, पूरा रोबोटिक स्टाइल और जिसकी जो हेडलाइट है काफ़ी खूबसूरत। देखेंगे यहाँ पे दोनों ही बाइक्स में आपको क्या क्या फीचर्स, क्या क्या चीज़ें जो है डिफरेंस करती हैं और कौन विनर लास्ट में रहेगा। सबसे पहले चलते हैं फीचर्स की तरफ, यहाँ पे COMPARISON करते हैं। अगर यहाँ पे हेडलाइट्स वगैरह की बात करें तो LED projector headlight, LED tail light आपको MT 15 में मिल जाता है। वहीं पे 125 की बात करें तो हेलोजन हेडलाइट मिल जाती है आपको, LED नहीं मिलती है, और टेल लाइट जो है वो LED मिलेगी, DRL जो है वो भी LED मिलते हैं। यहाँ पे इंडिकेटर्स वगैरह जो हैं हेलोजन आपको MT 15 में, 125 में LED मिलते हैं। इंस्ट्रूमेंट कंसोल की तरफ चलें तो LCD digital instrument console मिलता मिल जाता है। Negative effect LCD digital instrument console मिलता है MT 15 में। सस्पेंशन की तरफ चलते हैं यहाँ पे दोस्तों, तो सस्पेंशन में 125 duke में आपको 43 mm का WPSD और रियर में WP monoshock suspension. वहीं पे MT 15 में 41 mm टेलीस्कोपिक फ्रंट और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन जो है आपको MT 15 में देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पे फ्रेम की बात करें, फ्रेम डिज़ाइन की बात करें तो ट्रेलीज जो डिज़ाइन है वो आपका 125 duke का और डेल्टा बॉक्स फ्रेम जो है वो आपको MT 15 में देखने के लिए मिलता है। ब्रेक्स की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे फ्रंट में 300 mm की डिस्क, रियर में 230 mm की डिस्क मिलती है duke में। वहीं पे MT 15 में आपको फ्रंट में 282 mm की डिस्क और रियर में 220 mm की डिस्क, तो डिस्क साइज जो है बड़ा आपको 125 duke में मिल जाता है यहाँ पे, तो अच्छी ब्रेकिंग आपको मिलेगी 125 में। बाकी दोनों ही बाइक्स के अंदर आपको सिंगल चैनल ABS मिलता है, यहाँ पे डुअल चैनल नहीं मिलता है। टायर्स की तरफ चलते हैं तो 125 में 110 70 17 और रियर में 150 60 17 का जो है टायर आपको 125 में मिलता है। MT 15 में फ्रंट 180 17 और रियर में 140 70 17 का जो है टायर आपको मिल जाता है। वहीं पे दोस्तों नेक्स्ट फिगर की बात करते हैं, यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट फिगर की तरफ। तो ग्राउंड क्लियरेंस जो है आपको 155 mm की मिलती है 125 में, और MT 15 में आपको मिल जाती है 175 mm की ग्राउंड क्लियरेंस। तो ग्राउंड क्लियरेंस जो है आपको ज़्यादा मिलेगी MT 15 में। चलते हैं नेक्स्ट सीट हाइट की तरफ, तो अठारह सौ आठ सौ अठारह एम एम की 125 में और 810 mm की सीट हाइट, तो हल्की सी ऊंचाई लगेगी आपको यहाँ पे KTM Duke में। वहीं पे इंजन की तरफ चलते हैं, मेन हार्ट की तरफ, तो 124.7 CC liquid cooled single cylinder four stroke DOHC fuel injection system के साथ आपको 125 सीसी का मिलता है। वहीं पे MT 15 में 155 CC liquid cooled single cylinder four stroke four valve SOHC fuel injection system के साथ में मिल जाता है MT 15 में। इस इंजन की पावर की बात करें, 14.5 PS की पावर बावन बानवे सौ पचास आर पी एम पे और वहीं पे 15 में 18.5 PS की पावर मिल जाती है। टॉर्क 12 एन एम का टॉर्क 8000 आरपीएम पे और 13.9 एन एम टॉर्क जो है वो आपको पचासी सौ आर पी एम पे मिल जाता है MT 15 में। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो देखिए डेढ़ सौ सीसी इंजन है तो वहाँ पे पावर फिगर्स आउटपुट में आपको अच्छे खासे मिल रहे हैं, लेकिन DUKE 125 भी आपको निराश नहीं करेगी। गियर जो है, नंबर ऑफ गियर जो है सिक्स स्पीड आपको दोनों ही बाइक्स में सेम गियर्स यहाँ पे मिल जाते हैं और बहुत अच्छी बात है 125 सीसी में छः गियर्स बहुत ही मतलब एक तरह से अच्छी चीज़ कहेंगे। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तरफ चलते हैं तो 13.5 लीटर का बड़ा टैंक जो पहले 10 लीटर का आता था, अब जो आपको 13.5 लीटर का, वहीं MT 15 में आपको डेढ़ सौ सीसी बाइक में 10 लीटर का ही टैंक मिलता है। ओवरऑल वेट की बात करें 159 केजी जो है वो KTM DUKE 125 में, वहीं पे 138 केजी की आपकी MT 15, तो काफ़ी हल्की बाइक है। और लास्ट में प्राइस की बात करें दोस्तों तो एक लाख पचास हज़ार DUKE 125 का जो ओवर प्राइस्ड है, वहीं पे डेढ़ सौ सीसी की MT 15 आपको एक लाख उनतालीस हज़ार एक्स शोरूम मिल जाता है। तो दोस्तों दोनों ही बाइक्स जो हैं अपने आप में बहुत ही अच्छी हैं। अगर आप KTM लवर हैं तो आप डेढ़ डेढ़ लाख रुपए में एक एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको ओवरऑल एक बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन रोबोटिक स्टाइल में अलग सी एक पहचान अगर चाहिए तो MT 15 के ऊपर जा सकते हैं, जिसका प्राइस जो है ग्यारह हज़ार रुपये कम रखा गया है। इसलिए मेरे हिसाब से यहाँ पे MT 15 winner है। आपको क्या लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो कैसी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करना, और जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।